जहिंद बन्ने वात्रम आई चलते हैं बिहार की ताज़ा ख़बरों क्यों लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नीचे तो कर ले जिसे कि आपको बिहार की ताज़ा ख़बर रोजाना मिलती रहे पहली और बड़ी ख़बर बिहार मंतरी मंडल में फेर बदल समब है चर्चा की मुख्य मंतरी राज्यसभा सानसत बन सकते हैं और बीजेपी से कोई सीम बनेगा जबकि नितिस कुमार उन सभी कयासों को जुटला चुके हैं कि ऐसा कुछ होने वाला है उन्होंने साप कहा है कि कोई मेरी व्यक्तिकत इच्छा तो नहीं है लेकिन राजनीतिक हालकों में चर्चा तेज है कि अप्रैल में जरूर कुछ होगा बज़ा साप है कि बीजेपी अभी 77 विधायकों के साथ बिहार में नंबर वन पार्टी है ऐसे में बीजेपी भी चाहे कि कि हमारे नितित्रत् नंबब है अभी बिहार में विधान परिशिद का अस्थानिय निकाय वाला चुना है साथ ही वो चहां विधान सभा का उपचुना होने वाला है अगली खबर गया और औरंगावाद में लू का अलड़ जारी पुर्णिया अरारिया समेत उत्तरपुर्वी इलाकों में बार इसका पुर्बानुवान भी जताये गया है इतना ही नहीं राजे के दस्चिन पस्चिम भाग में दिन के तापमान में तीन डिगरी सेल्शियस की बरोत्री का भी अलर्ट चारी कर दिया गया है मौसम के इस बतलाव का सीधा असर लोगों की सेहत पर भी होगा मौसम की लड़की के साथ गैंग रिप कम आमला साव ने आया है बताया रहा कि लड़की को उसके वाइफ्रेंड ने मिलने के लिए बुलाया था 35 किलोमीटर दूर बस से उससे मिलने के निकली बस अस्टेंड पहुंचने के बाद रास्ते में दो अंजान यूबक मिले उसे छोड गंटे में रे और पांच घंटे में हत्या तिजस्वी आदव ने बड़ा हमला किया है सीम नितीज कुमार पर और कहा कि सीम अपने राजनितिक इच्छा जता रहे और वो जनता की इच्छा पूरी करे नेतापरती पच्छे तेश्वी आदव ने बिहार में बढ़ते अपर पर नितीज सरकार को निशाने पर लिए और कहा कि बिहार में हर जगा अफराध है हर चार घंटे पर बलातकार हर पाज घंटे पर हत्याव रही यहां मुख्यमंत्री भी सुरक्षित नहीं है आप कलपना कर सकते हैं कि औरों का क्या हाल होगा इस्वी ने कहा कि यह सब लोग मुख्यमंत्री से पूछ रहे हैं कि उनकी क्या इच्छा है अगली कवर ब्यार बोड में लोटने लगे CBST के बच्चे चार साल में CBST के 30 लाग तो ICST के 69 जार बच्चों ने BSEB में कराया एडमिसन एक दोर था जब भीहार बोर्ट से पढ़ना लाचारी कहलाती थी लेट लतीफी खराब रिजल्ट और धेर सारी खामियों के कारण बोर्ट सुर्खियों में रहता था लेट रिजल्ट के कारण बोर्ट के चात्रों को ना तो समय से बहतर स्कूल कॉलेज में दाखिला मिल पाता था और ना ही उन्हें अच्छे सेंटर मिल पाते थे मजबूरन गार्चियन CBST और ICST जैसे बोर्ट में अपने बच्चों का एडमिसन कराते थे लेकिन अब तेजी से CBST से 3 लाख बच्चे बिहार बोर्ट में आ चुके हैं अगली ख़र पत्ता में बंद हुए डीजल पेट्रॉल से चलने वाले आटो राजधानी पत्तना में आज से डीजल और पेट्रॉल से चलने वाले आटो का परिचालन बंद हो गया है सड़कों पर अब केवल CNG से चल आने वाले आटो चालक परिशान है और उनका कहना है कि कोरोना के वाद आर्थिक एसेती बदतर है और ऐसे में यह जो निर्ण लिया गया है वो उनके लिए बहुत ही नुक्सान देश साबित होगा अगली कवर एक वर फिर से लालू यादब की जमान टल गई चारा घोटाले में सजायपता आर्चेडिस सुप्रीमो लालू परसाद यादब की जावानत याज़िया पर जार्खन आयकोट में सुनवाई टल गई है जस्टिस अपरेश कुमार सिंग कोट ही नहीं पहुचे अगली कवर रामनम्मी और रामजान को लेकर अलट आने वाले पर्वत्यवार को लेकर रोताज पुलिस रेड अलट मोड में हैं रामनम्मी एवं रामजान को लेकर पुलिस ने डेहरी सहर में प्लैग मार्च किया प्लैग मार्च करने तो खुद स्पी आसिस भारती कर रहे पुलिस का काम है पर नवादा में MLC चुनाओ को लेकर गयमा गमी तेज हो गई है अब RGD ने चुनाओ में जीत के लिए सभी दाव पेच अपनाना शुरू कर दिया है किसी क्रम में जिले में राज़त के प्रदेश प्रवक्ताव जिला परभारी सक्ति सिंग्यादम ने एक स सुनिस्चित सक्ति सिंग्यादम ने कहा कि पार्टी उमिद्वार स्रवन कुसवाह प्रसंड बहुमत से जीत की और आगे बढ़ रहे अगली ख़र बियार में साब काटने से मौद पर परजनों को चार लाख रुपे देगी जिलती सरकार प्राकिर्थिक आपदा में किया गया सामिल बियार में अब कभी भी यदि किसी व्यक्ति की मौद साब के काट्टे की बजा से होती है तो राज सरकार उसकी परिजनों को 4 लाख रुपे की अनुगरा रासी प्रदान करेगी इसकी गोषना विधान सभा में डिप्टी सीम रेनु देवी ने कर दी है बियार के किसी व्यक्ति की कभी भी साब के डसने से मिड़ती होती है तो राज सरकार मिड़तक के निकट्टम परिजन को 4 लाख रुपे का अनुगरा अनुदान प्रदान करेगी बियार विधान सभा में उप मुख्य मंतरी सह आबदा प्रवंदन मंतरी रेनु देवी ने इस सरपदन्स पर अनुगरा अनुदान का प्राबधान किया जाता था लेकिन अब पुरे बिहार में इसका प्राबधान किया गया है अगलिकवर बिहार में सराबंदी संसोधन बिधहक पास मजिस्ट्रेट ने चाहा तो तुरंत छूटेंगे बरना सराब पीने वाले अब भी जाएंगे जेल आपको बदा ले कि बिहार में सराबंदी कानुन में संसोधन का बहु प्रतिक्षित बिधहक बिधान मंडल के दोनों सदनों से पारित हो गया राजेपाल की स्विकिर्टि के बाद यह कानुन का रूप लेगा और तुरंत प्रभाबी हो जाएगा पुराने कानुन में सबसे बड़ा बदलाविया किया गया है कि सराब पीते पकड़े जाने पर जेल भेजने के बदले जुरुमाना देकर छोड़ा जा सकता है उत्पाद एबं मध्य निशेद मंत्री सुनिल कुमार ने सदन में बिहार मध्य निशेद और उत्पाद संसोधन बिधहक 2022 पेस करते हुए कहा कि इससे आदालतों में मुकर्दमों की संख्या कम होगी और सराब के बड़े कारोबारियों के खिलाब सकते कारवाई करने में मदद विलेगी तो दोस्तों बिहार की ताजा खबरों में अभी के लिए इतना है अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब की किया तो करने जिसे कि आपको बिहार की ताजा खबर रोजाना में